साल दो हजार चौबिस में रेलवे में दो लाट से भी जादा वेकंसी जिसमें से पाँच हजार वेकंसी करीब आर्पीएफ की निकाली जा जोगी यह एक्जाम भी बहुत जल्द कंडक्ट हो जाएंगे आपको पता होना चाहिए आर्पीएफ के एक्जाम में टोटल 120 कोशन आपसे पूचे जाएंगे 120 में से 35 कोशन मैथ के होंगे 35 रीजनिंग के होंगे और बाकी बचे 50 कोशन सिर्फ और सिर्फ जीएस के होंगे तो इन पैटर्ण्स के आधार पर आप किस तरीके से तैयारी करोगे क्योंकि सिलेक्शन तो सिर्फ और सिर्फ जीएस की ही वज़े से होना है और रुकना भी सिलेक्शन जीएस की वज़े से है आपको selection लेना है या selection आपको रोकना है यह depend आप पर करेंगे यह किताब मैंने compile इसी बज़े से करी हुई है RRB NTPC हो, Group D हो या फिर Assistant Locopilot का exam हो या JEE का exam हो हर एक exam के लिए इस किताब relevant है इसमें मैंने 260 से जाधा Railway के जो papers हैं जो कि पिछले 5 सालों में पूछे गए हैं उन सारे papers को solve करके दिया हुआ है जहाइर सी बात है यहीं से आपको question देखने को मिलेंगे इतना ही नहीं करीब करीब 3500 सबसे बहतरीन GS के question भी मैंने इस किताब में ही compile किये हुए इस किताब की खासबात यह है कि इसमें मैंने chapter wise भी आपको question दिये हैं और साथ में paper wise भी question दिये है कि कौन से verse में railway के किस exam में कौन सा question पूछा गया है इस तरीके का compilation आपको railway का कहीं पर भी देखने को नहीं मिलें अगर आप सच में इस बार railway में अपना selection चालते हैं तो इस किताब को आप आज ही अपने पास मंगा सकते हैं Amazon से order करके इस किताब का link वीडियो के description में दिया हुआ है तो वहाँ से आप चाहे किसी भी राज़ में हो घर बैठे आप इस किताब की मदद से तैयारी कर सकते हैं railway में GS में इसके अलावा आपको कुछ और sources पे जानी की जरुत रही है सब कुछ मैंने इस किताब में देवी नौकरी भले ही कितनी सारी हो सिलेक्शन सिर्फ उसी को मिलेगा जिसके पास सही रणनीती होगी जै हिन जै भारत Hello everyone, very good morning to all of you आज के वीडियो में 13 और 14 माई दोनों दिन के current fair discuss करेए तो आज के वीडियो थोड़ा सा lengthy होगा इस वज़े से उन्तिम तक ध्यान से बने रहीएगा हर एक news के साथ हो current fair की pdf आप मेरे telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं मेरे telegram को official link वीडियो के description में सबसे उपर दिया हुआ है पहले बात करेंगे कल के question की मैंने आप से सवाल ये पूछा था कि Mount Vincent जोगे ये कौन से महादीप में इस्थे थे तो Mount Vincent इसी को Vincent Massive भी बोलायाता है क्या बोलते हैं Vincent Massive ठीक है और ये इस्थे थे कहां पर Antarctica में इतना ही नहीं Antarctica की सबसे उची चोटी भी Mount Vincent है इसकी खोच पहली बार 1986 में करी गई थी और जिनोंने इनकी खोच करी थी उनका नाम है क्लिंच का नाम है क्लिंच इनका नाम है ये अमरीका से बिलॉं करते थे और 2016 में इनकी मृत्वी हो चुकी है जो क्लिंच है ये एक ओथर थे और परवतार ही थी थे तो यही पहली बार अंटाक्टिका में गए थे और वहाँ पर इनोंने इस पीक को पहली बार डिस्कवर किया था इतना ही नहीं माउंट विंसन के पास ही एक उची चोटी है उसका नाम माउंट फ्लिंच ही रखा गया है वो फ्लिंच के ही नाम पर रखा गया है तो अपसे आप ध्याम रखेगा अंटाक्टिका रीजन की सब्सक्र उची चोटी है माउंट विंसन अब यह जो माउंट विंसन है इसके बारे में आपको बता देता हूँ इसकी अगर लंबाई देखा जाए इस पूरी परवशंकला की लंबाई तो यह 21 किलो मेटर लंबी परवशंकला अगर इसकी चोड़ाई की बाद करी जाए तो यह 13 किलो मेटर चोड़ी है अगर इसकी उचाई की बाद करें कि माउंट विंसन उची कितनी है तो इसका एलिवेशन है 4892 मेटर मतलब आप बोल सकते हो 4892 मेटर मुची यह चोटी है अब शुरू करते हैं करेंट फेल हाली में यह कौन सी कंपनी के चेर पर्सन और मैनेजिंग डिरेक्टर है जिनको गवर्नेंट पेनेक्ट की तरफ से PSU समर्पन एवार्ड से सम्मानित किया गया है इंपोर्डन कोशन है आप ध्यान केंगे हिंदुस्तान शिपयार्ड लिम्टेट जिसकी स्थापना सन 1941 में करी गई थी और उसके बाद भारत आजाद हो जाने के बाद 1961 में भारत सरकार ने पूरे तरीके से इसको अपने अंडर्टेकिन ले लिया था तो इस टाइम पर यह कंप्लीटली गवर्डमेंट ऑफ इंडिया के अंडर्टेकिन और्गनाइजेशन है और यह एक ऐसा संस्थान है जो कि इंडियन नेवी इंडियन कोस्ट गाड के लिए शिप्स को बनाने का काम करती है भारत ने कौन से देश के साथ शार्क और रेज को लेकर रिसर्च एंड डेवलेप्मेंट के लिए एक पैक्ट साइन किया है तो यह पैक्ट भारत सरकार ने उमान के साथ साइन किया है शार्क तो आपको पता ही है मचलिया होती है वे जगह पर काफी डेंजरेस होती है वैसे इन मचलियों के बारे में एक fact आपको नहीं पता है शार्क कभी भी अपनी तरफ से attack नहीं करती है लोगों को लगता है वो जानलेवा होती है बट ऐसा नहीं है शार्क अपने आप में ही काफी शाय फिच होती है शरमीली होती है वो इंसानों के बीच में आना पसंद ही नहीं करते हैं लेकिन जब उन्हें खत्रा लगता है तो फिर वो attack भी कर देती है और race की अगर बात करें तो ये होते हैं race इनको आप लोगों ने अगर आप समुद्री किनारों पर रहते हैं I'm very sure आपने इने देखा होगा अगर आप नहीं रहते हैं तो भी I'm very sure आपने YouTube वेगरा में कहीं न कहीं ने जरूर देखा होगा कई बार ये समुद्री किनारों पर कम पानी के चलते किनारे पर आ जाते हैं और इनकी जान काफी मुश्किल में आ जाती है तो कई बार इनको rescue भी करते हुए अपने लोगों को देखा होगा तो आने वाले समय में marine habitat को समझने के लिए भारत सरकार ने ओमान के साथ ये pact sign किया है दोनों देश आपस में एक दूसरे को सायोग करेंगे और जो अरब सागर है वहाँ पर ये research and developments आगे भभी जाएगी ओमान की capital क्या है इसको बोलते हैं मसकट और ओमान के सुल्तान है इस टाइम पे हैतम बिन तारीक क्या नाम है हैतम बिन तारीक ये कौन सी कंपनी है जिसके दुआरा भारत के सारे बैंकों के साथ मिलकर डिस्टल क्रेडिट की facility customers को दी जाएगी तो ये कंपनी है जेटा जेटा मुंबई की एक fintech कंपनी है और इनोंने फैसला लिया है कि ये सारे बैंकों के साथ अज की डेट में हर बैंक लोगों को दे सके तो कि साथ है ये बैंकों की income के अंतरगत आता है लेकिन जैसे जैसे UPI का जमाना आ चुका है और UPI का यूज लगा तार बढ़ता चला जा रहा है तो आज की डेट में customers ये चाहते हैं कि उनका जो UPI application है आप चाहे कोई भी यूज़ कर रहे हो चाहे Google पे हो फोन पे हो भारत पे हो कोई भी आप यूज़ कर रहे हो सब में आपको loan की facility भी मिले तो Zeta एक ऐसा संस्थान है जो कि भारत के सारे बैंकों के साथ बिलकर उनके payment aggregator application पे ही loan की facility प्रोवाइड करेगा बतलब अगर आप loan लेना चाहते हैं आप अपने application सही apply करिए 24 गंटे के अंदर आपको KYC upload करनी होगी वहीं पर आप वीडियो से अपनी KYC upload कर दीजे और अगले 24 गंटे के अंदर bank की तरफ से आपको पता भी लग जाएगा कि कितने का loan अप्रूव हो है जैसे मानली जो आपको 5 लाग का loan चाहिए तो अगर आपकी credibility होगी तो bank आपको approval 5 लाग का दे देगा अगर कम की होगी तो हो सकता है bank आपको 4 लाग का ही approval दे तो यह सारी चीज़ें आपके application पर ही हो जाएंगी आने वाले समय में Zeta company इसके लिए पैक्टिसाइन कर चुकी है Zeta की स्थापना 2015 में करी गई थी headquarter मुंबई इसके CEO है भाविन तुराकिया क्या नाम है भाविन तुराकिया यह कौन सी company है जिसके द्वारा अंतरास्टिय इस्तर पर पैसे को भेजने के लिए एक digital service शुरी करी गई है जिसका नाम है यहाँ पर TC का मतलब है Thomas Cook इंडिया जो company है इन्होंने एक नया अपना payment solution launch किया है इसके अंतरगत आप दुनिया में किसी भी देश में बैठे अपने दोस्त को अपनी family को पैसे बेज पाएंगे बड़ी आसानी से अभी तक अगर आपको दूसरे देश में पैसा बेजना होत जैसे कि बैंक में जाके आपको पेपर वर्क फॉलो करना होता है अपार्ट फॉर्म डिस आपको KYC भी करनी होती है इसके अलावा और भी documents आपको साइन करने होते हैं तो TC pay में यह सारी चीज़े बड़ी आसानी से आपके application पर ही हो जाएंगी घर बैटे आपको उसके लिए बैंक जाने की जरूत नहीं पड़ेगी इवेन इतना ही नहीं बैंकों में international payment transfer के लिए working hours होते हैं उसके अलावा यह payment transfer नहीं हो पाती हैं लेकिन इसमें 24-7 आप payment transfer कर पाएंगे और Thomas Cook इंडिया इसकी स्थापना 1881 में करी गई थी headquarter है इसका मुंबई और इसके CEO हैं महेश अंतरास्टी नर्स दिवस कौन से दिन हर साल मनाया जाता है यह दिवस 12 माई को मनाया गया और important चीज़ है इसकी theme इसकी theme बहुत important है इस बार क्योंकि इस तरीके की छोटी और simple themes बहुत पुची आती है तो इस बार 2024 की theme रही our nurses our future क्या रही our nurses our future यह कौन है जिन्होंने अपना ही record तोड़ दिया है और 29 वी बार Mount Everest की चड़ाई करी है तो यह है दवाने नॉनली कामी रीता शेर्पा और कामी रीता शेर्पा पिछले 30 सालों में लगबग हर साल Mount Everest की चड़ाई करते है इवन 2023 में तो इन्होंने दो बार Mount Everest की चड़ाई कर ठीक है यह कहां से belong करते हैं यह नेपाल से belong करते हैं शुरवात में इन्होंने अपना career जो start किया था 1992 में 1992 में उस टाइम पर जो परवतार हो ही होते थे जो पहाड़ों में चड़ते थे उनको support करने वाले crew के रूप में यह काम करते थे लेकिन उसके बाद 1994 में इन्होंने स साल चड़ने हैं और कामी रीता शेरपा के जो राइवल्री हैं मतलब जो उनके सबसे करीब हैं वो आज तक 27 बार इसे चड़ा चुके हैं और इनका नाम है पसांग दावा क्या नाम है पसांग दावा यह भी नेपाल से ही पिलाओं करते हैं यह कौन सा देश है जिसने इस साल चार तीसमा सलतान आ अझजा ट्रँफी हौकी में खेली जाती है और इस बाबर जीटा है जापन ने जो इसका final केला गया है, यह Malaysia के अजलान शाह स्टेडियम में ही केला गया है, इस वार छे टीमों ने हिस्सा लिया था सुल्तान अजलान में, यह टीमें कौन कौन सी है, जापान, पाकिस्तान, मलेशिया, तीन तो यह हो गई, इसके अलावा Canada, South Korea और New Zealand, ठीक है, और सबसे last में इस टाइम पर सबसे बुरी इस्तिती रही Canada की, Canada सबसे पहले आउट हो गया था, और सबसे बहतर जापान, पाकिस्तान, और फिर तीसे नमबर पर रहा Malaysia, और जहां पाकिस्तान इसे तीन बार जीत चुका है, वहीं भारत इस ट्रॉफी को पांच पार जीत चुका है, अस्ता पहले में पहली बार किसी महिला को डीजीपी की पोस्ट पर अपॉइंट किया गया है, और इनका नाम है इदाशेशा नोंगरांग, क्या नाम है, इदाशेशा नोंगरांग, सीनेर आईपे सदिकारी है, 1992 की, और अपार्ट फॉम दिस, 2021 में, एक्टिंग डीजीपी के रू बनाए गए हैं, तो यह है लक्षमी कांतराओ, यह कौन है जिनको इफको के डिरेक्टर के रूप में इलेक्ट किया गया है, इफको जिसको बोलते हैं, इंडियन फार्मर्स फटलाइजर कोपरेटेव लिम्टेट, पूरे भारत भर में, साद पदार्थों के उत्पादन मे और उनके लिए जो मानक तयार किया जाते हैं, वो सब इसी संस्था के द्वरा तयार किया रहे जाते हैं, तो जो खाद वगएरा हैं, उनके लिए सबसे बड़ा संस्था नहीं है भारत का, इफको के नए डिरेक्टर, अब से जो एपन किये गये हैं, यह है विवेक कोले, गोवा वाले रीजन में, काफी अच्छा कारोवार इन्होंने किया हुए है, तो इनके बिजमेस के एक्स्पिनेंस को देखते हुए, इफको में अब इनको डिरेक्टर अपॉइंट किया गया है, वैसे अगर बात करें, तो इफको के CEO कौन है इस टाइम पे, तो यह है उद दिलीप संघानी, क्या नाम है, दिलीप संघानी, तो यहाँ पर आपको मैंने तीन कोशन बता दिये हैं, तीनों न्यूज आप ज्यान रखिए, इफको के डिरेक्टर विवेक कोले, इफको के CEO उदेश अंकर अवस्थी, और इफको के शेयर परसन जो अपर्ण किये गए है यह है दिलीप संघानी, सेल तो आप जानते ही है, Steel Authority of India Limited, तो सेल का जो 36 गड़ में भिलाई वाला जो प्लांट है, इनके द्वारा कितनी कैपेसिटी का सोलर पावर प्लांट इस्थापित किया जा रहा है, तो सेल भिलाई 15 मेगावाट कैपेसिटी का एक पावर प्लांट स्थापित करने जा रही है, 36 गड़ के ही दुर्ग डिस्टिक में, कहां पर दुर्ग डिस्टिक में, तो यह आप जरूर ध्यान रखें कि सेल स्थापित कर रही है, और कहां कर रही है, दुर्ग में कर रही है, विलाई वाला प्लांट, और आने वाले समय में यह जो पर्ट और क्या बता सकते हैं सेल का हेड़कौर्टर क्या है अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताईए चले मैं ही बता देता हूँ मुंबई है इसका है इसका है और चत्रिस गड़ में इस टाइम पर सरकार किसकी चल रही है यहां पर मुख्य मंत्री है विस्नु रही है चत्रिस गड़ के आप क्या वकण और वकडाम से में विस्नु देव साही और यहां के गवर्णनर है बिस्रूबूशन हरी चंदब अच्छा 36 गड़ के आप फॉक्ड़ जानते हैं क्या इसलिए मैं आपको बोलता हूँ डेली आप PDF जरूर पढ़ा करिए जो कि टेलिग्राम पर में शेयर करता हूँ क्योंकि PDF में बहुत कुछ दिया होता है current affair के अलावा भी यह कौन है जिनको Canada की McGill University की तरफ से डॉक्टरेट की उपादी से सम्मानित क्या जाएगा तो शी इस दवन एन अनली डॉक्टर सौम्या सौमीनाथन डॉक्टर सौम्या सौमीनाथन है कौन रैसे तो यह infectious diseases की specialist है लेकिन इनका करियर आप ऐसे समझ सकते हैं कि 2017 में इनोंने WHO जोइन किया था deputy director general के रूप में इतना ही नहीं 2019 में यह WHO के अंदर पहली chief scientist के रूप में भी appointment करी गई थी और 2021 तक इनों ने वहाँ पर सर्फ किया है सबसे वड़ी बात यह है कि उस टाइम पर COVID pandemic चल रहा था तो इन सारी चीजों को देखते हुए और जिस प्रस्ट भूमी पर इनोंने काम किया वहाँ पर सर्फ किया इसलिए अब इनको Canada की McGill University की तरफ से लोक्ट्रेट उपादी से सम्मानित किया जाए यह कौन सी कंपनी है जिसको approval मिल गया है कि यह Reliance Capital को acquire कर लेंगे मतलब Reliance Capital को अब यह खरीद लेंगे और यह जो approval है यह ADI के द्वारा दिया गया है Insurance Regulatory and Development Authority of India ADI एक ऐसा संस्थान है जो कि पूरे भारत बर में insurance companies के लिए मानक बनाने का काम करता है insurance company अगर कुछ भी कर सकते हैं तो वो ADI की permission से ही कर सकते हैं उसके बिना नहीं तो यह group है हिंदुजा ग्रूप हिंदुजा ग्रूप फाइनली Reliance Capital को पर्चेस कर लेगा और इसको यह पूरे तरीके से दिग्रेंड करेंगे Reliance Capital और इनके साथ Reliance Nippan Life Insurance भी है तो यह दोनों ही Reliance की insurance company है जिनको यह खरीद लेंगे जाहिड सी बात है Reliance असमें अब काफी interested नहीं दिख रहा है जिसकी वज़े से हिंदुजा ग्रूप इनको टेक ओवर कर लेंगे Reliance Capital की स्थापना 1986 में करी गई थी इसका headquarter है नवी मुंबई और इसके chairperson है अनिल अम्मानी कौन है अनिल अम्मानी आपको पताईए अनिल अम्मानी का business पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं चल रहा है AD की अगर बात करें इसकी स्थापना 1999 में करी गई थी इसका headquarter है हाइदराबाद आप सभी लोग ध्यान रखें अगर आप static gk में किसी भी तरीके की समस्या फेस कर रहे हैं तो मेरी static gk की किताब आप आज ही अपने घर मंगा सकते हैं किताब के link वीडियो के description में दिया हुआ हिंदी और इंग्लिस दोनों में static gk book मेरी available है साथ में उसमें 2000 से जादा static gk के questions भी है topic पहले दिये हुए है table के format में उसके बाद उन से जुड़े हुए सारे questions भी उस किताब में मैंने दिये हुए है तो one stop solution है किसी भी exam के लिए ये कौन सा संस्थान है जिसने हिंडाल को industries के साथ एक pact sign किया है और हिंडाल को कि ये मदद देंगे aluminium राप्त करने में मतलब ऐसा aluminium जिसका use ships को बनाने के लिए किया जाता है तो इस aluminium को बोलते है marine grade aluminium ठीक है और aluminium काफी secure भी माना जाता है aluminium की मदद से trainों के डिब्बे भी बनाए जाते है तो ये है Indian Coast Guard भारती है 30 रक्षक बल ICG ने इनके साथ kit sign किया है आने वाले समय में 67 ships के लिए हिंडेलको इनको marine grade aluminium प्रोवाइड करने का काम करेंगे लागी हिंडेलको के अगर बात करें तो इसकी स्थापना 1958 में करी गई थी भारत के में aluminium के लिए सबसे प्रतिस्ट संस्थानों में से एक है हिंडेलको इसका headquarter है मुंबई और हिंडेलको के chairperson है कुमार मंगलम बिर्ला ग्रुप की संस्थान है इंडियन कोस्पगाड की स्थापना 1978 में करी गई थी इसका headquarter है नहीं दिल्ली और इसके डिरेक्टर जनरल है राकेश पाल हाली में इंडियन नेवी में chief of personal के रूप में किसको appoint किया गया है तो जो आपको picture में दिखाई दे रहे हैं इनका नाम है Vice Admiral Sanjay Bhalla काफी तगला इनको experience है पिछले 35 सालों से इंडियन नेवी में serve कर रहे हैं भारतिये 9 सेना में एक जनवरी 1989 में इनको commission किया गया था और तब से अभी तक बीच में इनको तीन INS का experience भी है एक INS निशंक का इनको experience है आइनस ब्यास का भी experience है और आइनस तारागिरी को भी यह समाल चुके हैं ठीक है और इससे पहले यह जो eastern fleet है जो की विशाका पत्नम में इंडियन नेवी की वहाँ के flag officer के रूप में भी कारेटर रहे चुके हैं भारतिये 9 सेना दिवस हम लोग 4 दिसंबर को हर साल मनाते हैं और इंडियन नेवी की जो tagline है वो है शम नो वरुना इसका मतलब क्या है मतलब समुद्र के देवता हम पर अपनी करपा बनाये रखे क्या आपको याद है मैंने दो दिन पहले आपको बताया था इस बार का जो T20 वर्ल्लक अप होने जा रहे है उसमें जो श्रिलंका टीम है उसको कौन सी भारतिये कंपनी स्पॉंसर कर रही है तो ध्यान रखें यह है अमूल कंपरी हाली में रिजर्ब बैंक आफ इंडिया की तरफ से एक्जिकिटिव डिरेक्टर के रूप में किसको एपॉंट किया गया है तो अब से नए एक्जिकिटिव डिरेक्टर होंगे आ लक्षमी कांत राओ और divers की स्थापना 1935 में करी गई थी इसका हैड़कोर्टर है मुंबै रबिया के गवर्नर है शक्तिकांत दास शक्तिकांत दास 2023 में पूरे दुनिया में गवर्ノर ओड़ येर के ٹाइटल से भी सम्मानित किया गये थे और ये रबिया के 25 में गवर्नर है वर्ड माईग्रेटरी बर्ड डे कौन से दिन मनाया जाता है ये दिवस माई के महिने में दूसरे सैटरड़े को मनाया जाता है मतलब सकेंड सैटरड़े को मनाया जाता है और इस बार जो सकेंड सैटरड़े माई का पड़ा है ये पड़ा ग्यारा माई को तो इस बार इसे हम इस दिवस को मनाने के पिचे का में उद्देश है कि दुनिया भर में बहुत सारे पुक्षी हैं जो कि एक देश से दूसरे देश में ट्रावल करते हैं इवन एक कॉंटिनेंट से भी दूसरे कॉंटिनेंट में ट्रावल करते हैं उन सभी पक्षियों को बचाने के लिए वाले रीजन से भारत में आती है और वापस जाती है फिर तो इस तरीके के जो बर्ड्स हैं यह हमारे हैबिटेट के लिए बहुत ही सुन्दर और भव्य है इंक्रेडिबल है और इन ही से एको सिस्टम चल रहा है तो इनको बचाने में कोज भी शरम नहीं होनी चाहिए एवन हमारी ड्यूटी है माना होनी के नाते आपको पता यह दिवस पहली बार कब मनाया गया था 1993 में दिवस मनाया गया था पहली बार हाली में एक joint military exercise है जिसका नाम है शक्ती तो शक्ती exercise भारत कौन से देश के साथ कंड़क्ट कर रहा है तो यह हम कंड़क्ट कर रहे हैं फ्रां में होती है एक साल यह भारत में होती है इस बार की जो exercise है यह भारत में हो रही है और कहां पर हो रही है यह मेगाले के उम्रोही डिस्टिक में हो रही है पिछली बार की exercise थी वह 2021 में हुई थी और वह फ्रांस में हुई थी फिलाल यह exercise है यह कल के दिन शुरू हो चुकी है म यह exercise आने वाले 26 मही तक चलेगी और इस exercise में अगर टोटल बात करी जाए तो 43 पर्सनल्स एंडियन आर्मी के हिस्सा ले रहे हैं जिसमें से 3 officer हैं, 3 junior commission officer हैं और बाकी के जो 37 हैं यह हमारी गोर्खा राइफल्स के जवान हैं 2024 की annual investment meeting congress कहां पर आयजित करी जा रही है तो इस बार इसका योजन अबुधाबी में किया जा रहा है और जाहिर सी बात है investment meeting congress है तो दुनिया वर के कई सारे start-up भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं तो यहां पर दुनिया वर के वो start-ups and companies हिस्सा ले रहे हैं जो की दूसरे देशों म start-up यहां पर हिस्सा लेने के लिए गया हुए है कैरला start-up mission हो गया आंद्रप्रदेश mad tech हो गया invest India हो गया CII हो गया इस तरीके सो बहुत सारे start-up यहां पर गया हुए total 35 है जो आपको picture में दिखाई दे रहे हैं इनका नाम है मिखाईल मिशस्तिन का नाम है मिखाईल मिशस्तिन एक बार फिर से रशिया के प्रधान मंत्री के रूप में इनका appointment किया गया है रशिया के प्रधान मंत्री का कारेकाल क्या होता है तो इनका कारेकाल 6 साल का होता है जैसे 2020 में पहली बार प्रदान मंतरी रशिया के बने थे और उस टाइम पर ये बीच के टेन्योर से ही बने थे तो अभी 2024 में 4 साल के बाद ही वो वाला टेन्योर खतम हो गया है अब अगले टेन्योर के लिए अपॉइंट किये गए है मतलब अब ये 2030 तक प्रदान मंतरी रहेंगे रशियर के और इससे पहले अगर बात करें तो रशिया का जो टेक्सेशन डिपार्टमेंट है टेक्सवाल डिपार्टमेंट है जैसे हमारे हाँ रवेन्यू डिपार्टमेंट होता है उसी तरही के से यहाँ पर टेक्सेशन डिपार्टमेंट बोलते हैं तो उसके हैड पारचा बगहरा होता है वो केंद्र और राज के bीच में उसका परसेंटेस कितना होता है क्या रेशियो होता है? comment box में लिख कर बताइए 2024 के कि सीभी एग्जाम के लिए चाहे वो SSC का एग्जाम हो, railway का एग्जाम हो आपको पता ही है जो मेरा फुल फॉर्माट बैच है, GSGK का फांडेशन, इस टाइम पर समर ओफर चल रहा है, 30% का ओफ है हर एक बैच में लगवग, इसमें मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है, History, Quality, Geography, Science, Economics, Computer, साथ मैं One Niner का Crash Course है, पिछले 5 सालों के PYQs भी मैंने कवर किये हुए है, अगर आप इस बार का CPO, MTS या CHSL देने जा रहे हैं, तो मैंने Duo Batch भी लॉंच कर दिया है, Comprise में, जिसमें GSGK भी Complete है, और Reasoning भी आपका Complete हो जाता है, और एक टोटिक के साथ, क्योंकि दोनों ही Scoring Subject है, आज की बाद यहीं तक रहेगी, Thank you so much, Have a nice day, Take care बाबाय, आपका दिन मंगल मैं हूँ, जै हिन, जै भारत,